नमस्कार मैं आपका दोस्ट और होस्ट चंद्रमोहनकाला एरोंस इंडिया से एरोंस के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं आशा करते हैं आप सभी स्वस्त्वा मस्त होंगे आज हम बात करेंगे ऑडियो सेंटर के आर्टिस्ट T45 DSP और इसके मैचिंग सभूफर के बारे में इसका मॉडल नमबार है SA3218 बात करते हैं T45 DSP ये ऑडियो सेंटर का सबसे छोटा कॉम्पैक्ट और लाइट वेट लाइनर है इसको हमने दो पीस में रखा है एक विद ग्रिल एक विदाउट ग्रिल इसके ओवराल लोग की बात करें तो ये काफी प्रीमियम है फ्रंट साइट में आप देख सकते हैं ग्रिल के उपर ऑडियो सेंटर की ब्रेंडिंग और इसी के साथ में साथ में आपको पकड़ने के लिए दो हैंडल मिल जाते हैं एक सीरीज में आप पुष्पिन को देखें तो पुष्पिन काफी स्मूत ली काम कर रही है एंग करने के लिए आपको जीरो पॉइंट पाइफ पाइफ पांच इंच के लगेवा है इसमें दो हेफ एक इंच के हैं अब बात करते हैं इसका जो रेटेट पावर है वो 1400 20 किलो हर्ट्स है मैक्सिमम SPL 130 db और पीक 136 db है इसका वेट 18 कीजी है बैक मेनल पर देख सकते हैं आडियो सेंटर की ब्रेंडिंग आर्टिस्ट T45 DSP इसका मॉडल नमर है इसके साथ आपको चार LED इंडिकेटर्स मिल जाते हैं पावर, सिग्नल, लिमिटर, प्रोटेक्ट और इसके साथ में आपको फ्रंट LED अन ओफ स्विच मिल जाता है इसी के नीचे आपको वाल्यूम कंट्रोल आप मिल जाता है वाल्यूम कंट्रोल आपको तीन प्रिसेट्स मिल जाते हैं और साथ में USB पोर्ट मिल जाता है USB पोर्ट के साथ में आपको एक एक्सलार आपको power on-off switch power on-off switch के ऊपर आपको AC input मिल जाता है AC input के ऊपर आपको AC link मिल जाता है AC link से आप दूसरे speaker को supply दे सकते हैं अब बात करते है audio center के active server जिसका model नंबर है SA3218 अब बात करते हैं इसके overall look के front side में आपको grill देख जाती है grill के ऊपर यापको audio center की branding branding के ऊपर आपको front side का LED indicators मिल जाता है इसको आपको vertical में और horizontal में दोनों साइड आपको pole mount मिल जाते हैं पकरने के लिए आपको handle मिल जाता है अब बात करते हैं इसके components की इसमें 28 inch के LF है चार इंची voice call के साथ में और अंदर देख सकते हैं आप काफी अच्छे से acoustic form लगाई गई है ग्रिल के ऊपर भी आप देख सकते हैं acoustic form काफी अच्छे से लगाई गई है इसके power की बात करें तो इसका पीक पावर 4000 वाट है फ्रिक्वेंसी रिस्पॉंस 35-150 Hz है इसका मैक्सिमम SPL 134 db और पीक 140 db है इसका एंप्रिफार क्लास D के अंदर है बैक साथ की बात करते हैं बैक पैनल पर आप देख सकते हैं audio center की branding model नंबर से 3218 के असाथ में आपको इसमें 4 LED इंडिकेटर्स मिल जाते हैं power signal limiter और प्रोटेक्ट के साथ में आपको front LED इंडिकेटर का on-off switch मिल जाता है इसे के नीचे आपको इसका volume control knob मिल जाता है इसमें आपको normal और reverse option आपको मिल जाता है इसके साथ में आपको XLR input और output मिल जाता है इसके नीचे ही आपको power socket और power on-off switch मिल जाता है आज के audio center के demo setup में हम यूज कर रहे है top के लिए हम T45 DSP यूज कर रहे है एक with grill है एक without grill आप देख सकते हैं इसे के नीचे हमने base रखा हुआ है audio center के active waste है इसका model number है 3218 चलिए अब करते हैं demo आप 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 मेरे रांचे बता दे मेरी कड़ बड़ी कर ले मुख बरी ना कर जोड़ा जोड़ी ऐसी प्रीत मेरी है ने गोड़ी छलबली करे जो छक जोड़ी हम आशा करते हैं आपको हमारा आज का audio center का demo और वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब वह बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे आपको हमारे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन प्राक्तो सके धन्यावार